सो फ्रेंड्स, ऐसे कई सारे क्वेश्चन हैं जिनका मैं आज इसी वीडियो में आंसर देने वाला हूँ। काफ़ी सारे फ्रेंड्स को thanks, क्योंकि काफ़ी अच्छे ऐसे कमेंट किए हैं, मुझे काफ़ी पसंद आते हैं। तो अभी शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से, जो कि सी ई एमुलेटर में काफ़ी सारे फ्रेंड्स को दिक्कत आ रही है। तो मैं दिखा देता हूँ, आप चेक करते जाना कि ये Winlator के अंदर चल रहा था कि mobox, ये mobox के अंदर ही चलता है। और Winlator का जो अपडेट है उसके अब आगे बात करेंगे। और ये ऑफिशियली इसलिए रिलीज़ नहीं हुआ है सी ई एम यू क्योंकि एंड्रॉयड में ऑलरेडी किसी ने पोर्ट किया ही नहीं है। पोर्ट जैसे भी होगा तो हमको ज़रूर से पता चलेगा। और हाई एंड डिवाइस के लिए ही ऑप्टिमाइज है। Up to eight G B RAM हो तो ये स्टेबल स्पीड हमको मिलने वाली है। चलते हैं Winlator के अंदर। तो जिनका नॉर्मली लो एंड डिवाइस हो, आप एक्सागर बाय एलिन का यूज़ कर सकते हो। Winlator का कुछ फिक्स नहीं है, अगर आप टेस्ट कर रहे हो तो अपने डिवाइस के हिसाब से टेस्ट करना। रैम ज़्यादा होगी तो ही स्टेबल चलने वाला है। और एक अच्छा क्वेश्चन किया है मेरे फ्रेंड ने, डी एम सी फाइव कब टेस्ट कर रहे हो भाई, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज चाहिए। mobox और बॉक्स सिक्सटी फोर ड्रॉइड में और Winlator में स्टेबल स्पीड मिलने वाली है, सब पहले से ही ऑलरेडी अपडेट है। तो yuzu की तरफ अभी चलते हैं। yuzu में कई सारे लोगों को ब्लैक फ्लिकरिंग की और ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है। मैं आज आपको एक अच्छा बिल्ड बताने वाला हूँ जिससे आप शार्पनेस को कम कर पाओगे। ना शार्पनेस कम करोगे, मैं आपको बिल्ड दिखा दूंगा, उस वीडियो की लिंक भी मेंशन कर दूंगा। मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपडेट है, वर्जन टू फोर्टी एट का है। ये वाले वीडियो में मैंने कैसे शार्पनेस आपको यूज़ करना है उसके बारे में ऑलरेडी बता के चुका है। उसको एकदम कम करना, जैसे आपका डिवाइस जैसा हो। अगर हाई एंड डिवाइस हो तो नहीं। ये टू फोर्टी एट का बिल्ड है जो काफ़ी मुझे ऑप्टिमाइज लगा था उस टाइम पे। अभी तो काफ़ी ज़्यादा आ चुके हैं, लेकिन ये टू फोर्टी एट का जो बिल्ड है कई सारे लो एंड हाई डिवाइस के लिए काफ़ी स्टेबल था। तो मैंने आपको जितने भी क्वेश्चन थे फिर भी मुझे बताना, मैं आपके कमेंट का ज़रूर से रिप्लाई दूंगा। mobox, Winlator, Exagear जो भी एमुलेटर लॉन्च हुए हैं, लॉन्च होना बाकी है, Cassia भी अभी आने वाला बाकी है, तो उसके लिए बने रहना। सारी सेटिंग्स और कब रिलीज़ होने वाला है उस सेटिंग्स के साथ। और हाँ, new Cosmics P S two का एमुलेटर भी काफ़ी जल्दी हमको मिलने वाला है, तो आप इसके लिए बने रहना। जितने भी लो एंड हाई डिवाइस है हम ज़रूर से उसमें टेस्ट करेंगे, क्या रिजल्ट है आपको उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दे देंगे। R P C S three से लेके एक्स इम्यूलेटर का काफ़ी सारा हमने इससे अपडेट करके रखा है। जिन लोगों को नहीं पता है तो mobox के अंदर मैंने ऑलरेडी टेस्ट करके रखा है। सो मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।